नमस्कार प्यारे साथियों, S N electrical academy के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये UPRVUNL TG2 electrical trade का QUESTION PAPER है। अभी यही रिसेंटली एग्ज़ाम हुआ था, 21 DECEMBER 2022 की MORNING SHIFT का QUESTION PAPER है। इस QUESTION PAPER में मैंने अभी तक चार पार्टों में 25-25 करके क्वेश्चन को अपलोड किया हुआ है। यदि आप उसको नहीं देख पाए हैं अभी तक तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल रखा है, वहां से कंप्लीट वॉच कर सकते हैं। इस वीडियो में हम 100 से आगे के क्वेश्चनों को, अ, कर हल करेंगे। आप ध्यानपूर्वक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट चैनल पे पहली बार होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। तो इसमें जो 101 क्वेश्चन जो कहा जा रहा है कि ये इसमें आपको सर्किट दिखाया गया है, इस सर्किट की पहचान करके आपको बताना है कि ये किसका है। इसमें जब आप देखेंगे तो यहाँ पे इसके सोर्स से कनेक्ट किया गया है, 9 वोल्ट डीसी सोर्स से कनेक्ट है। और ये जब आप देखेंगे तो ये बर्जर है, लेकिन ये सब स्थिति देखेंगे तो इसमें 2-3 टर्मिनल आपको देखने को मिलेंगे। एक तो गेट हो जाएगा, एक कैथोड हो जाएगा और एक एनोड हो जाएगा। तो ऐसा कौन सा है डिवाइस जिसके अंतर्गत टर्मिनल के रूप में एनोड, कैथोड और गेट पाए जाते हैं? तो पहला ऑप्शन दे रहा है कि मोस्फेट। मोस्फेट का मतलब होता है metal oxide semiconductor field effect transistor, और इसमें जो डायो, सॉरी, इसमें जो टर्मिनल होते हैं वो तीन होते हैं, लेकिन ड्रोन होता है, सोर्स होता है और गेट होता है। ड्रोन, सोर्स और गेट होता है, तो ये तो नहीं होगा। डायक में दो टर्मिनल होते हैं और मेन टर्मिनल 1 और मेन टर्मिनल 2 होता है। ट्रायक में तीन टर्मिनल होते हैं, main terminal 1, main terminal 2 और एक होता है गेट टर्मिनल। लेकिन एस सी आर ए जो है इसके अंतर्गत तीन टर्मिनल होंगे, एनोड, कैथोड और गेट हो जाएगा। इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो है 102 नंबर क्वेश्चन की शक्ति पावर के मापन के लिए वाटमीटर में लोड के साथ स्थिर कुंडलियां तथा दाब कुंडलियां। स्थिर कुंडलियां यानी इसे हम करंट कॉइल भी कहते हैं और दाब कुंडली को प्रेशर कॉइल भी या मूवेबल कॉइल भी बोला जाता है। ये कैसे जुड़ी होती हैं? तो करंट कॉइल जो होती है ये मोटा वायर की होती है, जिससे इसका वजन बढ़ जाता है, तो इसे फिक्स्ड रखा जाता है, इसीलिए इसे फिक्स्ड कॉइल भी कहा जाता है। और यह लोड के सीरीज में कनेक्ट होती है। और parallel coil, sorry pressure coil जो होती है वो पतले टर्न की होती है, ज़्यादा टर्न की होगी लेकिन पतले वायर का यूज किया जाएगा उसमें।
जिससे वो हल्की हो जाती है तो उसे मूवेबल रखा जाता है और वह सप्लाई के पैरेलल में कनेक्ट होती है। ऑप्शन ए कह रहा है कि स्थिर कुंडली लोड के सीरीज में जोड़ी जाती है और दाब कुंडली आपूर्ति के पैरेलल में जोड़ी जाती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। दोनों में अंतर होता है, करंट कॉइल मोटे वायर की होगी, कम टर्न होगा, लेकिन प्रेशर कॉइल दाब कॉइल जो होगी वह पतले तार अधिक टर्न की होगी, तो इसको आप जरूर याद रखेंगे। अगला question 103 number question, zero crossing विकृति डिस्टॉर्शन डॉट डॉट में देखी जाती है। जीरो क्रॉसिंग डिस्टॉर्शन किस में देखा जाता है? एम्पलीफायर की कैटेगरी में बताना है। तो आप एम्पलीफायर जब पढ़ेंगे तो आपको चार प्रकार के एम्पलीफायर नजर आते हैं, A type amplifier, B type amplifier और ए बी टाइप एम्पलीफायर और सी एम्पलीफायर। अगर कहा जाए इफिशियंसी के हिसाब से तो सबसे कम इफिशियंसी वाला जो एम्पलीफायर होता है क्लास ए एम्पलीफायर होता है और इसकी इफिशियंसी जो होती है वह 25 से 35% होती है रेजिस्टेंस पे, लेकिन अगर ट्रांसफार्मर कपलिंग है तो फिर 50% होती है ए प्रकार के एम्पलीफायर की। बी प्रकार के एम्पलीफायर की इफिशियंसी 78.5% होती है और ए बी एम्पलीफायर की इफिशियंसी जो होती है वह 35% से चालीस, सॉरी, पैंतीस परसेंट से पचास परसेंट, पैंतालीस परसेंट तक होती है। और सी टाइप एम्पलीफायर जो होता है इसकी इफिशियंसी सबसे ज़्यादा होती है और 90-95% तक होती है। अब जीरो क्रॉसिंग डिस्टॉर्शन पूछा है, विकृति पूछा है, तो इसका दूसरा जो होता है पुश पुल एम्पलीफायर होता है और इसे हम बी क्लास एम्पलीफायर बोलते हैं। और यही चीज़ ऑप्शन नंबर, अ, डी में दिया गया है, क्लास बी प्रकार के एम्पलीफायर को जीरो क्रॉसिंग एम्पलीफायर इसे ही हम बोलेंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। ए बी एम्पलीफायर होता है, ऐसे अभी एक्सप्लेन किए, ई एम्पलीफायर नहीं होता है और डी एम्पलीफायर भी नहीं होता है, तो ये दोनों एम्पलीफायर की तो कैटेगरी है ही नहीं। अगला क्वेश्चन, अगला 104 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही उत्तर चुनाव कीजिए। स्टेटमेंट एक कह रहा है कि लेड एसिड बैटरी चार्ज करने पर एनोड चॉकलेट ब्राउन हो जाता है। बात तो सही है कि अगर लेड एसिड बैटरी जब चार्ज होती है तो उसका जो पॉजिटिव टर्मिनल जिसे हम एनोड बोलते हैं वह चॉकलेटी भूरा हो जाता है। और स्टेटमेंट दो कह रहा है कि लेड एसिड बैटरी चार्ज करने पर कैथोड स्लेटी हो जाता है, तो ये भी बात सही है। इसलिए दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी। इसलिए कथन ए और कथन दो दोनों सत्य हैं, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर lead acid battery fully discharge हो जाती है तो उनकी दोनों प्लेट जो होती है वह P B S O four की बन जाती है। अगला क्वेश्चन अगला जो क्वेश्चन है 105 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से ऐसी शंट आवश्यकता नहीं है जिसका उपयोग मापन रेंज बढ़ाने के लिए किया जाता हो? कौन सी ऐसी शंट में आवश्यकता हम नहीं है जिसे मापन के किसी भी इंस्ट्रूमेंट की रेंज बढ़ाने में उपयोग करते हों? आप सब जानते होंगे अगर अमीटर की रेंज बढ़ानी है तो उसी के पैरेलल में एक लो मान का रेजिस्टेंस लगाया जाता है जिसे हम शंट बोलते हैं, और ये मैग्नीन या यूरेका का बना रहता है ये वायर का रेजिस्टेंस। इसी में अगर हम मल्टीप्लायर्स बनाना है वोल्ट मीटर की रेंज को बढ़ा करके तो उसे हम मल्टीप्लायर्स बोलते हैं, और इसका भी कनेक्शन जो होता है उस वोल्ट मीटर के सीरीज में हायर मान का रेजिस्टेंस जोड़ा जाता है और वह रेजिस्टेंस भी यूरेका और मैग्नीन का ही बना रहता है। तो इसमें कहा है कि किसका उपयोग नहीं किया जाएगा, तो उच्च ताप विद्युत स्थैतिक बल का इसमें उपयोग नहीं किया जाता है। Option number A correct answer हो जाएगा। अगला number question 106 number, capacitor start induction motor और capacitor start capacitor run induction motor में कहाँ तक उपलब्ध होती है? ये जो मोटरें होती हैं ये कैपेसिटर टाइप की मोटरें हैं और ये सिंगल फेज के अंतर्गत आती हैं। तो सिंगल फेज में आप सब भी जानते होंगे कि एक एचपी मैक्सिमम और एक एचपी से कम की ही मोटरें डिजाइन होती हैं सिंगल फेज मोटरों में। चूँकि किलोवाट में दिया है तो पाँच या सिक्स किलोवाट तक हम ले लेते हैं, तो यहाँ पे सिक्स वाट दिया है इसलिए option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला 107 नंबर क्वेश्चन कि विभिन्न परावैद्युत की परतों का उपयोग करके किसी केबल में परावैद्युत प्रतिबल में एक रूप प्राप्त करने के लिए डॉट डॉट का उपयोग किया जाता है। किसी भी केबल का जो हम केबल डिजाइनिंग करते हैं तो उसमें लेयर के रूप में उपयोग किया जाता है वह ट्रिक्स होता है सब एल पी सी होता है। मतलब कि कोर होगी, इसके ऊपर पेपर इंसुलेशन होगा, इसके ऊपर लेड सीट होगी, उसके ऊपर बीडिंग होगा, उसके ऊपर आर्मरिंग होगा, उसके ऊपर सर्विंग होगा। अब इसमें क्या है कि हर लेयर पर देखा तो जाता है कि कोर के पास वाली लेयर पर डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है, जैसे जैसे ऊपर की तरफ निकलता चले जाते हैं तो इसकी डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो होती है वह कम होती है, होने लगती है। तो इसी को यहाँ पे ग्रेडिंग का मतलब होता है कि हर सतह पर इसका स्ट्रेस जो है वो बराबर करना, तो उस पे हम ग्रेडिंग बोलते हैं। अब ग्रेडिंग जो होती है दो प्रकार की होती है, एक तो होती है कैपेसिटेंस ग्रेडिंग और दूसरी जो होती है इंटरसिथड ग्रेडिंग। कैपेसिटेंस ग्रेडिंग को कंपोजिशन ग्रेडिंग भी बोला जाता है और इंटरसिथड ग्रेडिंग को होमोजीनियस ग्रेडिंग भी बोला जाता है। चूंकि यहाँ पे कैपेसिटेंस ग्रेडिंग दिया है, इसलिए हम ए की, ए ऑप्शन की तरफ चले जाएंगे, केबल की कैपेसिटिंग, कैपेसिटेंस ग्रेडिंग करेंगे, इसलिए option number A correct answer हो जाएगा। और ये भी ध्यान रखिएगा कि कैपेसिटेंस ग्रेडिंग में यह चीज़ देखा जाता है कि हर लेयर पर अलग-अलग डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ वाले मटेरियल को हम लगाते हैं, तो ये वही चीज़ पूछा है कि अलग-अलग होगा तो क्या होगा, कैपेसिटेंस ग्रेडिंग। और जब हर लेयर पर समान हो जाता है तो वह इंटरसिथड ग्रेडिंग हो जाती है, जिसे होमोजीनियस ग्रेडिंग भी बोलते हैं। तो इस लाइन को थोड़ा सा देखिएगा क्योंकि एक रूपता कह रहा है अनयूनिफॉर्म्ड, लेकिन यहाँ पे इंटरसिथड ग्रेडिंग भी दिया है, लेकिन अलग-अलग होने के चलते कैपेसिटेंस ग्रेडिंग पे हम जा रहे हैं। अगर सेम रहता तो फिर इंटरसिथड पे चले जाते। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 108 नंबर क्वेश्चन कि 12 पोल लैप बाउंड डीसी जनरेटर में आर्मेचर चालकों की संख्या 48 है, तो पोल पिच का मान ज्ञात कीजिए। पोल पिच बराबर होता है स्लॉट की संख्या और स्लॉट में उपस्थित चालक की संख्या, दोनों में से किसी को कह सकते हैं, क्योंकि स्लॉट है तो उतना ही कंडक्टर उसमें डालेंगे, तो चालकों की संख्या तो 48 बटा पोल की संख्या 12 बर चौक अड़तालीस, कितने आए पोल, 4 हो गए, इसलिए option number D correct answer हो जाएगा। अगला 109 नंबर क्वेश्चन, ये बेहतरीन क्वेश्चन है, आप सब ध्यान से इसको समझने का प्रयास करेंगे। एक कैपेसिटर 30 सेंटीमीटर इंटू 50 सेंटीमीटर आकार के दो चालकीय धातु प्लेट के साथ निर्मित किया जाता है, जो एक दूसरे से 6 एम एम की दूरी पर रखी हुई है और शुष्क वायु का उपयोग केवल इसकी एकमात्र परावैद्युत सामग्री के रूप में किया जाता है। संधारित्र की धारिता क्या होगी? जो फार्मूला बनेगा इसमें C equal to epsilon zero A upon D बन जाएगा और इसी में आपको मान पुट करना है। एरिया क्षेत्रफल यहाँ पे देखिए दिया हुआ है और D का मान 6 एम एम दिया हुआ है। अब इसमें कैप, कैपेसिटर का मान, संधारित्र का मान ज्ञात करना है। एब्सोल्यूट परमिटिविटी जो होती है वो eight point eight five into ten to the power minus बारह होता है। इंटू क्षेत्रफल रखना है तो 30 सेंटीमीटर इंटू 50 सेंटीमीटर, चूंकि इसको मीटर में बनाएंगे तो इस 30 सेंटीमीटर को मीटर में बनाने के लिए हम 100 से भाग देंगे, क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है। फिर इसमें भी भाग देंगे, अब ये मीटर में हो गए अपान डी, डी का मतलब है 6 एम एम दिया है, तब इसको क्या करेंगे 6 कर देंगे, इंटू कर देंगे, और ये एम एम में है तो इसके ऊपर 1000 कर देंगे तो ये भी मीटर में कन्वर्ट हो गया। अब देखिए 8.85 में पॉइंट है दो अंक के बाद, तो नीचे में हम दो जीरो बढ़ा देंगे तो ये भी पॉइंट अब कैंसिल आउट हो गया। अब इसी का कैलकुलेशन करना है, तो देखिए यहाँ से ध्यान से समझिएगा आप सब। अब क्या करेंगे कि जीरो जीरो पहले कैंसिल, वन टू थ्री, तीन जीरो है तो एक दो तीन कैंसिल आउट। फिर ये जीरो से ये जीरो मारा जाएगा, ये जीरो से ये जीरो मारा जाएगा। फिर अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि पाँच दूनी का दस हो जाएगा। अब दस हो जाएगा तो तीन दूनी का छः हो जाएगा। अब नीचे बचा चार और ऊपर बचा इतना, तो एट पॉइंट, पॉइंट नहीं है, पॉइंट तो हट गया है, एट अब मतलब आठ सौ पचासी अपन चार into ten to the power बारह हो जाएगा। तो ten to the power minus बारह को हम क्या लिख सकते हैं, पी को लिख सकते हैं। चूंकि धारिता निकाल रहे हैं तो धारिता का मतलब फैरड होता है तो एफ लिख देंगे। पीको फैरड तो आ गया, सब ऑप्शन में भी पीको फैरड दिया हुआ है। अब इसका कैलकुलेशन करते हैं तो देखिए चार से इसको कटाएंगे, चार दूनी का आठ, फिर चार दूनी का आठ, फिर चार एकम चार दशमलव दो पाँच आ जाएगा, मतलब दो सौ इक्कीस दशमलव दो पाँच पीको फैरड आया। तो इसी को राउंड फिगर में दो सौ इक्कीस पीको फैरड दिया हुआ है तो ऑप्शन बी के तरफ चले जाएंगे। उम्मीद करेंगे आप सबको क्वेश्चन समझ में आया होगा। Option number B correct answer हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला 110 नंबर क्वेश्चन कि सिक्स पोल वेब कनेक्टेड आर्मेचर में 300 चालक हैं और 1000 आरपीएम पर चलते हुए यदि उपयोगी फ्लक्स प्रति पोल 0.04 वेबर है तो ईएमएफ की गणना कीजिए। तो ईबी बराबर जो हो जाएगा फाई जेड एन पी अपन साठ ए हो जाएगा। अब यहाँ से फ्लक्स जो दिया है 0.04 दिया है, इंटू जेड का मान जो है 300 दिया है, इंटू एन का मान 1000 है अपन साठ इंटू वेब बाइंडिंग है, तो वेब बाइंडिंग में पैरेलल रास्तों की संख्या जो होती है मात्र दो होती है, इसलिए दो रख दिए। इसमें दो अंक के बाद पॉइंट है तो नीचे में इस पॉइंट को हटा के दो अंक के बाद तो दो जीरो बढ़ा देंगे। अब देखिए अब इसी का कैलकुलेशन करना है, एक जीरो फिर एक जीरो दो जीरो, तो ये दो जीरो कट जाएंगे, फिर ये जीरो से इस जीरो को काट देंगे, छः पाँच तीस हो जाएगा, पचास हो जाएगा। अब ये दो से ये दो कट जाएगा, चार है ना, तो दो दूनी का चार दो हो जाएगा। अब इसमें कितना आया, तो इसमें कहीं गलती हो गया है प्यारे साथियों, फिर से इसको करने का प्रयास करते हैं, आप सब ध्यान से देखेंगे। E B equal to phi Z N P upon sixty A. अब इसमें क्या करेंगे, फाई का मान दिया है point zero four weber into Z का मान जो है तीन सौ चालक यहाँ पे है तीन सौ हो जाएगा, इंटू रोटेशन जो दिया है स्पीड वो एक हज़ार दिया है, इंटू छः पोल दिया है तो यहाँ पे छः रख देंगे।
अपान साठ इंटू ए, पैरेलल रास्तों की संख्या कितनी होगी, वेव बाइंडिंग है तो दो ले लेंगे, इंटू ये पॉइंट हटाएंगे, दो अंक के बाद है तो नीचे दो जीरो बढ़ा देंगे। अब इसी का कैलकुलेशन हमको करना है। देखिए तो ये जीरो से एक जीरो, फिर इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, फिर ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, ये सिक्स है तो ये सिक्स कट जाएगा, ठीक है, दो से ये दो कट जाएगा, चार यानी दो वहाँ बचेगा, तो यहाँ तीन सौ इंटू दो छः सौ volt, option number D correct answer हो जाएगा। उम्मीद करेंगे आप सबको क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन 111 नंबर क्वेश्चन, आर्मेचर अनुक्रिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आर्मेचर अनुक्रिया के लिए स्टेटमेंट बताना है कि कौन सा सही नहीं है। स्टेटमेंट एक जो ऑप्शन कह रहा है कि मुख्य फ्लक्स में शून्य नवीनीकरण को विचुंबकन प्रभाव कहा जाता है, बात तो सही है। बी जो कह रहा है वायु अंतराल परिधि के साथ मुख्य फील्ड फ्लक्स की विकृति को क्रॉस मैग्नेटाइजिंग प्रभाव कहा जाता है, बात तो सही है। सी जो है आर्मेचर फ्लक्स मुख्य फ्लक्स को प्रबल बनाता है, प्रबल नहीं बनाता घटाता है, इसलिए यही स्टेटमेंट गलत हो गया। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 112 नंबर क्वेश्चन की परिपथ से गुजरने वाली प्रत्यावर्ती धारा I equal to दो सौ साइन तीन सौ चौदह पॉइंट टू टी है, जब t equal to zero point zero two second हो तो धारा का तात्क्षणिक मान कितना होगा। अब इसकी फ्रीक्वेंसी निकाल लीजिए, अगर वो फ्रीक्वेंसी एक साइकिल की आती है तो फिर करंट जीरो हो जाएगी, क्योंकि अल्टरनेटिंग करंट है और अल्टरनेटिंग करंट का वेव जो होता है यूं चलता है, तो एक साइकिल कंप्लीट करेगा तो फिर इसका मान जीरो होता है, हाफ साइकिल पर भी जीरो हो जाता है। अब इसी को देखिए, टी का मान यहाँ दिया हुआ है तो F equal to one upon T, तो यहाँ से वन अपान टी का मान रखेंगे पॉइंट जीरो टू, दो अंक के बाद दशमलव है तो ऊपर दो जीरो बढ़ाएंगे और ये दो से कट जाएगा पचास हट जाया, इसका मतलब कि करंट जो होगी वह जीरो हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो है 113 नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में कौन सा विकल्प कोण कला कोण छोटा होने पर लेडीज एंड जायर ट्राइवेक्टर मीटर में गियर की पहचान करता है? वह किलोवाट मीटर होता है जिसे हम इंटीग्रेटेड के अंतर्गत रखते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा किलोवाट मीटर इसे बोला जाएगा। अगला जो है 140 नंबर क्वेश्चन, आमतौर पर स्टील को चुंबकित करना क्यों कठिन होता है? स्टील को मैग्नेटाइजिंग करना इसलिए कठिन होता है क्योंकि इसकी रिटेंटिविटी जो होती है वो कम से कम होती है, मतलब कि इसकी जो चुंबकशीलता परमिएबिलिटी होती है वो लो होने के कारण इसमें मैग्नेटाइजिंग करना इसको पॉसिबल नहीं होता है, कठिन होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी पे चले जाएंगे कि निम्न परमिएबिलिटी के कारण, यानी लो रिटेंटिविटी भी आप कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है 115 नंबर क्वेश्चन, इसको देख करके आपको बताना है कि ये जो डायग्राम दिखाया गया है ये कौन सी डैम्पिंग का ये दिखाया गया है। ये मिड पॉइंट लाइन है, से ऊपर भी जा रही है नीचे भी जा रही है, तो ऊपर में हायर में चली गई है, तो हायर में जाने के कारण इसे हम ओवर डैम्पिंग कहेंगे और इसे हिंदी में अति अवमंदित भी बोला जाता है। यही ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। इसमें अंडर डैम्पिंग भी होती है और क्रिटिकल डैम्पिंग या इसे ही हम स्मूथ डैम्पिंग भी बोलते हैं, तो ये भी डैम्पिंग के ही पार्ट होते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 116 नंबर क्वेश्चन की ट्रांसफार्मर कौन सी हानियां लोड वहन के अनुक्रमानुपाती होता है। ट्रांसफार्मर में लॉसेस की बात किया जाए तो दो प्रकार के लॉस आएंगे, एक तो हो जाएगा कोर लॉस जिसे हम आयरन लॉस भी बोलते हैं और दूसरा जो हो जाएगा कॉपर लॉस होता है। कॉपर लॉस जो होता है ये लोड डिपेंडेंट पैरामीटर्स होता है, इसे हम लो में ओमिक लॉस भी बोलते हैं। और कॉपर लॉस जो होता है लोड जैसे जैसे बढ़ता चला जाता है वैसे वैसे बढ़ता है, घटता है तो वैसे वैसे घटता है, तो ये वेरिएबल लॉस के अंतर्गत आता है, लोड पे डिपेंडेंट होता है। कोर लॉस जिसे हम आयरन लॉस बोलते हैं ये लोड पे डिपेंडेंट नहीं होता है और ये कांस्टेंट लॉस के अंतर्गत आते हैं। और यह दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है हिस्टेरिसिस लॉस और दूसरा होता है एडी करंट लॉस। तो इसमें कौन सा है जो लोड पर डिपेंड हुआ? Copper loss. Option number A में दिया गया है ताम्रहानि, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो है 170 नंबर क्वेश्चन कि एक्सपेंशन टाइप प्रोटोकर्स ग्राउंडिंग यानी सर्ज अरेस्टर को डॉट डॉट भी कहा जाता है। तो अ, सर्ज अरेस्टर की बात किया गया है तो सर्ज अरेस्टर का हम दूसरा नाम जो कहेंगे वो प्रोटेक्ट ट्यूबर अरेस्टर भी बोला जाता है, सर्ज डाइवर्टर भी इसे बोला जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, प्रोटेक्टर ट्यूब अरेस्टर इसे बोलेंगे। Option number B correct answer हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला 118 नंबर क्वेश्चन कि भूसंपर्कन तार के लिए निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। भूसंपर्कन तार यानी ग्राउंडिंग कहते हैं और इसी को दूसरी हम अर्थिंग भी कहेंगे। कोई भी मशीन या कोई भी, अ, मेटल बॉडी को उसमें लीकेज करंट के फ्लो को ग्राउंड करने के लिए, ताकि जो भी वहां पे ऑपरेटर काम कर रहे हैं उस लीकेज करंट से सेफ्टी हो, उसी के लिए हम हर मेटल बॉडी को ग्राउंड करते हैं, अर्थिंग करते हैं, जो कि लीकेज करंट का मार्ग प्रदान करता है और लो रेजिस्टेंस पाथ प्रदान करता है, जिससे करंट वोल्टेज ग्राउंड हो जाता है। तो उसी का स्टेटमेंट सही कह रहा है कि कौन सा है। भूसंपर्कन तार थोड़ा सा विभव मौजूद होता है, ऐसा नहीं है, थोड़ा सा नहीं, जो भी लीकेज करंट आएगी उसको तुरंत ग्राउंड करेगा। दो स्टेटमेंट बी कह रहा है कि दोष धारा यानी लीकेज करंट भूसंपर्कन तार से होकर प्रवाहित हो जाती है, ग्राउंड हो जाती है। तो यही स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो है 119 नंबर क्वेश्चन कि क्यूरी तापमान पर लौह चुंबकीय पदार्थ संतृप्त चुंबकीकरण डॉट डॉट हो जाते हैं। तो क्यूरी ताप वह टेम्परेचर होता है कि जब कोई भी लौह मटेरियल अपने गुण को एक तरीके से कि वह टेम्परेचर धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ाया जाए, लेकिन एक ऐसा टेम्परेचर आता है जहां से वह उसमें के नेचर में गुण में परिवर्तन होना बंद हो जाता है, तो वह इसका क्यूरी ताप कहलाता है। लोहे का क्यूरी ताप 770 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और केल्विन में 1043 केल्विन होता है। तो उस पर चुंबकीय चुंबकीकरण क्या हो जाएगा, जीरो हो जाता है, मतलब अपने गुण को अब परिवर्तित करना, अ, छोड़ देता है। तो यही पूछा है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो है 120 नंबर क्वेश्चन कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के अनुसार यदि दाएं हाथ के तर्जनी अंगूठा माध्यिमा एक दूसरे से परस्पर समकोण पे हो तो तर्जनी अंगुली क्या दिखाएगी। तो जब फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम ये लगता कहाँ है, तो जनरेटर की घूर्णन की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, मोटर की घूर्णन की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, और मोटर हो या जनरेटर हो बैक ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। चूंकि जनरेटर में जनरेटिंग वोल्टेज होता है, ईजी बोलते हैं, तो वह भी फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से, और मोटर में बैक ईएमएफ के रूप में ईबी होता है तो वहां भी फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से ही ज्ञात कर सकते हैं। अब इसमें कहा गया है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम में अंगूठा, माध्यिमा और तर्जनी अंगुली को परस्पर 90 डिग्री के एंगल पर रखा जाए तो फिर उसमें तर्जनी अंगुली किसे इंडिकेशन करेगी? तो तर्जनी अंगुली जो होती है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ज्ञात करेगी और जो माध्यमा होगी वह प्रेरित वोल्टेज या प्रेरित करंट की दिशा को बताएगी और अंगूठा जो है वो चालक की दिशा को बताता है या लगने वाले बल को बताता है। यहाँ पे सिर्फ तर्जनी की बात किया गया है तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो है 121 नंबर क्वेश्चन की सिंगल फेज ट्रांसफार्मर की तुलना में थ्री फेज ट्रांसफार्मर जहां केवीए रेटिंग समान हो तो निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य नहीं है? स्टेटमेंट तुलना किया है कि सिंगल फेज ट्रांसफार्मर की तुलना में थ्री फेज ट्रांसफार्मर के लिए जहां केवीए रेटिंग समान हो वहां स्टेटमेंट सही नहीं है। ये सस्ता होगा, बात ये सही है, सिंगल फेज के मुकाबले थ्री फेज है, अगर केवीए रेटिंग पे है तो फिर थ्री फेज वाला सस्ता होगा। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि यह अधिक जगह घेरता है, ये स्टेटमेंट गलत है, इसलिए option number D correct answer हो जाएगा। हल्का, यह हल्का होता है, बात सही है। यह मामूली रूप से अधिक दक्ष होता है, तो थोड़ा सा ही दक्ष, ना के बराबर दक्ष। वैसे आ, सिंगल फेज के मुकाबले तो इसमें ज़्यादा कुछ रहेगा ही, किसमें, दो वाइंडिंग ट्रांसफार्मर में। लेकिन अगर इसकी तुलना ऑटो से की जाए तो ऑटो ट्रांसफार्मर हर चीज़ मामले में, इफिशियंसी के भी मामले में वो बेहतर हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे वाइंडिंग की कम आवश्यकता होती है, एक ही वाइंडिंग होती है, उसी के टर्न, कुछ टर्न को प्राइमरी और कुछ टर्न को सेकेंडरी के रूप में हम यूज करके कर लेते हैं, तो इससे कॉपर की बचत होती है वहाँ पे, तो फिर इफिशियंसी वहाँ पे कम हो जाती है, क्योंकि कॉपर कम लगाया है तो फिर लॉसेस भी वहाँ कम होंगे, तो इससे इफिशियंसी टू वाइंडिंग के मुकाबले ऑटो की बढ़ जाती है। और सिद्धांत भी पूछा जाता है तो ऑटो ट्रांसफार्मर सेल्फ इंडक्शन के सिद्धांत पे काम करता है और टू वाइंडिंग ट्रांसफार्मर या अन्य कोई ट्रांसफार्मर म्यूचुअल इंडक्शन पे काम करता है, तो इसको आप जरूर याद रखेंगे। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो है 122 नंबर क्वेश्चन की डॉट डॉट को कम करने के लिए ऊर्जा मीटर की डिस्क को व्यास पर दो छिद्र ड्रिल किए जाते हैं। जो एनर्जी मीटर की डिस्क होती है एल्युमिनियम की डिस्क, इस पर दो छिद्र विपरीत कर दिए जाते हैं। क्यों किए जाते हैं? तो ये क्रीपिंग एरर को समाप्त करने के लिए। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। एनर्जी मीटर जो होता है इंटीग्रेटेड टाइप के इंस्ट्रूमेंट के कैटेगरी में ये आता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो है 123 नंबर क्वेश्चन, यांत्रिक गुणों और तापमान प्रतिरोध के सुधार के लिए सोल्डरिंग को अन्य मिश्र धातु तत्वों में मिश्रित किया जाता है, तो पहचानिए कि कौन सा इसका भाग नहीं है। तो देखिए, यांत्रिक गुण को अगर मजबूत करना है सोल्डर के रूप, सोल्डरिंग मटेरियल में, अब सोल्डर है तो सोल्डर क्या होगा इसमें, तो एक तो टीन हो जाएगा और एक पीबी हो जाएगा। टीन की मात्रा पूछी जाए तो टीन जो होगा तिरसठ परसेंट और पीबी सैंतीस परसेंट हो जाता है। इसकी और एक रेशियो चलता है, साठ परसेंट टीन होता है और चालीस परसेंट लेड होता है, ये रेशियो होता है। तो इसमें अगर इसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ को ज़्यादा मजबूत करना है तो फिर इसमें कौन सा मटेरियल हम डालेंगे। चूंकि प्रश्न पूछा गया है यह कि इनमें से कौन सा नहीं है, मतलब किसका उपयोग नहीं किया जाएगा, ये बात पूछी है। तो अगर इसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ को बढ़ानी है तो इसमें हम चांदी का भी प्रयोग कर सकते हैं, कैडमियम का भी प्रयोग कर सकते हैं और जिंक का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन रेडियम का प्रयोग नहीं किया जाता है। और इसी को पूछा है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, नहीं में क्वेश्चन पूछा गया था। अगला जो क्वेश्चन है 124 नंबर क्वेश्चन, बिना जानकारी के, बिना सुरक्षा सावधानियों के, बिना अथॉरिटी के, बिना सुरक्षा उपकरणों के मशीनों से कार्य करते हैं समय दुर्घटना हो सकती है, इस प्रकार की दुर्घटना का क्या कारण हो सकता है। तो ये मानवीय के अंतर्गत आएगी कि अगर किसी ऑपरेटर को ये चीज़ पता है कि हमको उसके बारे में जानकारी नहीं है, फिर भी आप उससे छेड़छाड़ कर रहे हैं उस मशीन से, तो वो जो एरर आता है, त्रुटि आएगी, वह किसके अंतर्गत काउंट की जाएगी, मानवीय त्रुटि के अंतर्गत काउंट की जाएगी। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अब पर्यावरण, जिसे हम पर्यावरण त्रुटि, इसमें क्या आएगा, तो जब कोई इंस्ट्रूमेंट को अगर हम रीडिंग लेते हैं तो वातावरणीय इफेक्ट, जो भी higher temperature, higher pressure, higher अगर मॉइस्चर है वायुमंडल की, उससे अगर वह इंस्ट्रूमेंट गलत रीडिंग देता है तो यह इन्फ्लुएंस एरर के अंतर्गत आता है, पर्यावरणीय त्रुटि के अंतर्गत आता है। तो ये हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 125 नंबर क्वेश्चन, डिजिटल सीआरओ के निवेश प्रवर्धक का आउटपुट डॉट डॉट में होता है। सीआरओ क्या है? सीआरओ का मतलब है, सीआरओ का जो फुल फॉर्म होता है वह कैथोड रे ऑसिलोस्कोप होता है और इसका खुद का डिस्प्ले होता है। यह डिस्प्ले पर ही अपने मेजर को ये प्रदर्शित करता है। तो यह इनपुट प्रवर्धक जो है लेता है वो आउटपुट में कैसा होगा, तो वह बाइनरी डिजिट में अपने सॉरी द्विधारी डेसिमल नंबर में रिप्रेजेंटेशन करता है। और डेसिमल नंबर आप सब जानते होंगे कि बेस कितना होता है, 10 होता है। इसी को रेडिक्स भी बोला जाता है। दशमलव संख्या का, द्विधारी संख्या का रेडिक्स कितना होता है, 10 होता है। तो ये द्विधारी के रूप में प्रदर्शित करता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। हेक्साडेसिमल का रेडिक्स पूछा जाए तो 16 होता है। ऑक्टल रूप यानी ऑक्टल नंबर का तो इसका रेडिक्स 8 होता है और बीसीडी बाइनरी कोडेड डेसिमल होता है। तो ये आस्की में आते हैं, आस्की 8 बिट और आस्की 7 बिट के आते हैं। तो प्यारे साथियों, इस वीडियो में हम इतने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसका नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्द आपके बीच आएगा। तब तक के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप सब लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों में भी वीडियो को ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। और जो भी स्टूडेंट चैनल पे पहली बार होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video.